हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज का हमारा टॉपिक है जो है वो है RMC lab test. इससे लास्ट जो वीडियो था हमने उसमें lab test के बारे में पढ़ा था RMC के। आज हमारा सेकंड lab test है जो हम आपको इस वीडियो के थ्रू बताएंगे। उससे पहले कुछ वीडियोस में हमने आपको RMC, RMC के types, design mix, nominal mix, इन सब के बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन दिया था। अगर आपको उसमें कुछ कंफ्यूजन है तो आप उन वीडियोस को एक बार टैली कर सकते हैं। तो गाइज आज का हम टॉपिक शुरू करते हैं। तो हम RMC का टेस्ट हमारे दो तरीके हैं। पहला है Slump Cone test जो हमने इससे पिछले वीडियो में बताया था। सेकंड है cube Test. गाइज ये सबसे इंपॉर्टेंट lab test है हमारा, तो इसको आप ध्यान से समझिए और ध्यान से देखिए और पूरा वीडियो देखिए शुरू, शुरू से एंड तक, जिससे कि आपका कोई भी कॉन्सेप्ट ऐसा ना हो जो ढीला रह जाए समझने के लिए। आपको सारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझने हैं इसके। तो गाइज हम शुरुआत करते हैं cube Test से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको बताएंगे cube Test हम करते क्यों हैं। तो cube Test करते हैं हम, हम क्यूब की Compressive Strength चेक करने के लिए, जो RMC होती है उसकी Compressive Strength चेक करने के लिए हम cube Test करते हैं। अब हम आते हैं जो Compressive Strength है वो हमारे किस पर डिपेंडेंट होती है, क्योंकि RMC तो RMC है हमारी जो रेडी मिक्स Concrete है उसके अंदर जो जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनके बेसिस पर जो क्यूब की Compressive Strength होती है, जो RMC की Compressive Strength होती है वो डिपेंड करती है। तो वो, वो क्या क्या टॉपिक्स होते हैं। First is water cement ratio. Water cement ratio के ऊपर हमारी Compressive Strength डिपेंड करती है। सेकंड डिजाइन मिक्स, जैसे मैंने बताया था डिजाइन मिक्स हर प्रोजेक्ट का अपना अलग अलग होता है, तो डिजाइन मिक्स के ऊपर भी हमारी Compressive Strength डिपेंड करती है। थर्ड इज एग्रीगेट टाइप्स, कि जो टाइप ऑफ एग्रीगेट्स हम यूज कर रहे हैं इसके ऊपर कहीं ना कहीं हमारी Compressive Strength डिपेंड करती है। And fourth and last is efficiency of mixing, आप कितना एफिशिएंटली उस जो मिक्सचर है RMC का उसको मिक्स कर रहे हैं इसके ऊपर भी डिपेंडेंट करती है Compressive Strength. तो गाइज हम आपको बताते हैं cube Test को शुरू करने से पहले हम बताते हैं हमें इसमें स्टार्टिंग में क्या क्या इक्विपमेंट चाहिए होते हैं। स्टार्टिंग में हमें क्यूब चाहिए होते हैं, इसके लिए क्यूब मोल्ड्स जो हम यूज करते हैं, जैसे मैंने बताया Appratus रिक्वायर्ड, एक क्यूब मोल्ड चाहिए होता है। और second is tempering rod. Tempering rod जो हमारी Slump Cone test में यूज होती है वो सेम यही होती है, और इसमें cube Test यूज होता है। ये जो टेस्ट है ये हमारा IS 516 1959 के अंदर मेंशन्ड है, ये सारा टेस्ट की कैसे हम करते हैं। तो गाइस हम शुरू करते हैं अपना cube Test के बारे में। तो cube Test का जो मटेरियल होता है, जो हमारा क्यूब होते हैं, क्यूब मोल्ड्स होते हैं, उसका जो मटेरियल होता है वो कास्ट आयरन या स्टील का होता है। मोस्टली हम साइट्स पर कास्ट आयरन का यूज करते हैं। इसके जितने भी साइजेस हैं, इसका जो साइज होता है बेसिकली वो 150 mm बाय 150 mm बाय 150 mm यूज होता है। किसी किसी साइड पे 100 mm बाय 100 mm बाय 100 mm भी यूज, यूज होता है, लेकिन मैक्सिमम 99% ये हमारा 150 mm इंटू 150 mm इंटू 150 mm के साइज में यूज होता है। गाइस इसका जो जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का जो एंगल होता है वो, वो सारा 90 डिग्री पे होना चाहिए। As per IS code 90 degree plus minus point five degree का इसमें वेरिएशन हो सकता है। इससे ज़्यादा वेरिएशन आएगा तो क्यूब हमारा जो क्यूब मोल्ड है वो हमारा ठीक नहीं है हमारे टेस्ट करने के लिए। तो गाइज अब हम आते हैं, ये दो हैं इसके Appratus जो हम स्टार्टिंग में यूज करते हैं। तो अब हम इसके प्रोसीजर पे आते हैं गाइज। इसका प्रोसीजर क्या है, first of all take fresh RMC. जो RMC हमारी प्लांट से निकलती है, बैचिंग प्लांट से, हम उसमें से फ्रेश RMC से कुछ RMC निकालते हैं, तसले में या फिर ज़मीन पर निकालते हैं। उसके बाद हम छः या नौ क्यूब भरते हैं उस पर्टिकुलर RMC से। छः या नौ क्यूब हम क्यों भरते हैं ये हम आपको बताएंगे। मैक्सिमम साइट्स पर हम छः क्यूब ही भरते हैं, बट कहीं कहीं हम नौ भी भर लेते हैं। अब हमने छः या नौ क्यूब लेने हैं। अब है फिल the cube. कैसे भरना है इसको? इसको हमने तीन पार्ट में भरना है। सेम जैसे हमने स्लम कोन को भरा था कि फर्स्ट ऑफ ऑल वन थर्ड भरना है इसको क्यूब को, उसके बाद उसको टेम्परिंग रोड से तीस से पैंतीस उसको टेम्पर करना है, देन उसको वन थर्ड और भरना है क्यूब को RMC से, फिर उसको तीस से पैंतीस बार टेम्परिंग रोड से टेम्पर करना है, देन उस क्यूब को फुल भर देना है हमें और फाइनली उसको टेम्परिंग रोड से टेम्पर कर देना है। जब वो पूरा भर जाए उसके बाद उसका जो ऊपर का सरफेस है, जो टॉप सरफेस है, उसको नीट फिनिश करना है हमें, बिल्कुल फिनिश्ड हो उसके ऊपर। और उसके ऊपर हमें उसका ग्रेड भी डाल देना है, किस ग्रेड का है, उसकी डेट डाल देनी है क्यूब के ऊपर, जिससे कि हमें याद रहे कि ये किस डेट का क्यूब है। और हो सके तो हम उस पर लोकेशन भी मेंशन कर देते हैं। लोकेशन मेंशन इसलिए कर देते हैं कि वो हमें पता चल जाता है कि पर्टिकुलर ये जो RMC का लॉट हमारे यहाँ बना है ये उस लोकेशन पर गया है वहां पर। गाइज उसके बाद उस क्यूब को भरने के बाद हम उस क्यूब को 24 आवर्स के लिए हम छोड़ देते हैं। जो हम ओपन सरफेस में छोड़ते हैं वो हमारा टेम्परेचर है 27 डिग्री प्लस माइनस 2 डिग्री होना चाहिए। ऐसा नहीं है 40 डिग्री के टेम्परेचर पर रख दें उसको, अगर ज़्यादा टेम्परेचर हो तो क्रैक कर जाएगा और कम टेम्परेचर वो प्रॉपरली स्ट्रेंथ अटेन नहीं कर पाया। तो हमारा ये एक रूम टेम्परेचर आप कंसिडर कर सकते हैं कि पच्चीस से उनतीस डिग्री के बीच में हमें उसको रखना है। देन आफ्टर 24 आवर्स हमने वो क्यूब की जो क्यूब मोल्ड है उसको खोलना है, उसमें प्रॉपरली नट एंड नट और पेच, पेच होते हैं, हमने उसके नट पेच निकाल के क्यूब को निकाल देना है। जैसे मैंने भी आपको बताया put date and grade of cube, हमने उसके ऊपर ग्रेड डालनी है और डेट भी डालनी है उसके ऊपर। देन उसके बाद क्या करना है, हमने हमने जो हमारे क्यूब निकले हुए हैं उसको हमने पानी के अंदर डाल देना है। जो हम एक प्रॉपर क्यूरिंग के उसके क्यूब के लिए हम टैंक बनाते हैं तो उस टैंक के अंदर हमें डाल देना है। गाइस सबसे ज़्यादा याद रखने की जो चीज़ है वो ये है कि जो क्यूरिंग टैंक जो हमने हमने बनाया है, जो क्यूब टैंक क्यूब टैंक हमने बनाया है अपने क्यूब्स के लिए, उसके अंदर जो पानी है, क्योंकि उसके अंदर पानी होगा, हमें पानी के अंदर डालना है इसे, तो उस पर्टिकुलर पानी का टेम्परेचर 25 से 29 डिग्री सेल्सियस के अप्रॉक्स होना चाहिए। इससे बहुत ज़्यादा या बहुत कम नहीं होना चाहिए, वरना वो कहीं ना कहीं अपने स्ट्रेंथ गेन नहीं कर पाएगा।
तो गाइज हमने जो 6 और 9 क्यूब पकड़े थे उसको हमने 7, 14 और 28 डेज के लिए हमने डाल दिया। फॉर एग्जाम्पल हमने 9 क्यूब पकड़े तो हम उसको 7 डेज, 14 डेज और 20 डेज में तीन तीन करके चेक करेंगे। यहीं अगर हमने 6 क्यूब पकड़े होते, जो हम मैक्सिमम पकड़ते हैं, वहां हम 7 डेज में 20 डेज में चेक करते हैं उसको। तो गाइज उसके बाद हमने उसको सेवन डे, सेवन डेज के लिए, 14 डेज के लिए और 20 डेज के लिए रेस्पेक्टिवली हमने रख दिया। उसके बाद आफ्टर 7 डेज हमने उस क्यूब को निकालना है जिस जो हमने 7 डेज की टेस्टिंग के लिए रखा हुआ है। गाइज उसको निकालने के बाद हमने उसे पानी से निकालना है और उसे थोड़ी देर धूप में या फिर साफ करना है साफ कपड़े से और उसको रखना है। इसके बाद हमारा जो थर्ड Appratus इसमें यूज होता है वो होता है compression testing machine, CTM machine बोलते हैं शॉर्ट में से। तो CTM machine से हम इसकी इसकी रीडिंग्स निकालते हैं। ये एक मशीन होती है, ये ये जो मैं आपको बता रहा हूं इसका प्रैक्टिकल भी मैं आपको एक इनके नेक्स्ट कमिंग वीडियोस में आपको बताऊंगा इनकी प्रैक्टिकल एग्जैक्टली कैसे होते हैं। तो गाइज ये CTM machine से हम इसकी cube Test की स्ट्रेंथ निकालते, Compressive Strength चेक करते हैं। अब आते हैं हम इसकी टेस्टिंग पर। तो हम कंसिडर करते हैं कि जो हमने फ्रेशली क्यूब भरे थे वो M20 grade के भरे थे। अब आते हैं इसकी फर्स्ट टेस्टिंग पर। फर्स्ट टेस्टिंग हमारी 7 डेज में होगी बाय CTM machine. हमने 3 नंबर क्यूब पकड़े हैं टेस्टिंग के लिए। After 7 days as per IS code, as per IS code जो हमने बताया था आपको कि इसके लिए जो हमारा IS code है वो IS 516 1959 use होता है। तो एज पर IS code जो Compressive Strength आनी चाहिए cube की M20 के केस में आफ्टर 7 डेज वो 67% ऑफ 20, जो M20 में ये इसकी Compressive Strength है, तो 67% ऑफ 20 that is 16.75 newton पर mm स्क्वायर आनी चाहिए। अगर गाइज ये ज्यादा है उससे 16.75 से तो कोई इशू नहीं है, हमारा क्यूब पास है। और अगर ये कम है उससे तो हमारा क्यूब 7 डेज पर फेल है। बट चिंता की कोई बात नहीं है, हमारे पास और भी क्यूब्स हैं टेस्ट करने के लिए। Then हम आते हैं उसके 28 डेज पे, जो कि हमने अगर 6 क्यूब भरे हैं तो हमने उसका जो 3 लॉट हमारे बचे हुए हैं उसका जो टेस्ट है 28 डेज का, वो हम 20 डेज, 28 डेज के बाद उसको निकालेंगे और उसके जो 3 है वो हमने निकाले, उसकी उस टाइम जो रीडिंग आनी चाहिए वो हमारी 100% ऑफ 20 जो कि Compressive Strength है that is 20 newton पर mm स्क्वायर आनी चाहिए। अगर गाइज ये, ये जो हमारी रीडिंग है अगर 20 न्यूटन पर एम स्क्वायर आ जाती है या फिर इससे ऊपर आती है तो हमारा क्यूब पास है, अदरवाइज हमारा क्यूब फेल हो जाता है वहां पर। और फेल होने के बाद उसमें इंजेक्शन ग्राउटिंग है, हैमर टेस्टिंग है, वो टेस्ट कुछ होते हैं हमारे जो हम साइट पर करते हैं। बट प्रेजेंटली हम cube Test के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम cube Test के बारे में बताएंगे आपको। यही अगर हमने अगर 9 क्यूब भरे होते और हमने जो हमारे 3 क्यूब्स और बचे हैं उसका अगर हमने टेस्टिंग की होती 14 डेज पर, तो 14 डेज पे उसकी जो स्ट्रेंथ है वो 90% ऑफ द एम ट्वेंटी, ट्वेंटी के अप्रोक्स आनी चाहिए, जो कि हमारी अप्रोक्सीमेटली 18 के आसपास आएगी, 18 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। अगर वो एटीन, 14 डेज में 90% आती है। मैं गाइस आपको दोबारा बताता हूँ, फर्स्ट 7 डेज में 67% ऑफ द एम ट्वेंटी, 14 डेज में 90% ऑफ 20 एंड 28 डेज में ये 100% आएगी, दैट इज 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। गाइस इसके बाद हम इसका टेस्ट कैसे करते हैं, हम कंप्रेशन जो हमारी ctm machine होती है उसके अंदर, अ, उसके बीच में हम क्यूब को फंसा, फंसाते हैं एंड उसके ऊपर ऊपर से लोड अप्लाई करते हैं। लोड अप्लाई करने के बाद जैसे maximum load applied for example, और उसकी उसमें एक मीटर होता है जिसमें से हमें रीडिंग्स मिलती हैं। फॉर एग्जांपल हम मानते हैं कि उसकी रीडिंग्स 450 न्यूटन किलो न्यूटन आती है, क्यूब की रीडिंग जो हमने cube Test कर रहे हैं उसकी रीडिंग। तो इसकी रीडिंग निकालने का फॉर्मूला होता है मैक्सिमम लोड अप्लाइड, जो रीडिंग हमारी आ रही है divided by area of cube. मैं दोबारा बताता हूं आपको, उसका जो मैक्सिमम लोड हमने अप्लाई, जो हमने मैक्सिमम लोड अप्लाई किया है, जो उसकी रीडिंग आ रही है ctm machine में, वो divided by area of cube. तो गाइस एरिया ऑफ क्यूब क्या होगा, डेढ़ सौ इंटू डेढ़ सौ, क्योंकि हमारा जो लेंथ ब्रेड्थ जो हाइट जो क्यूब की है वो डेढ़ सौ इंटू डेढ़ सौ इंटू डेढ़ सौ है, तो ये हमारा आता है पच्चीस हजार, बाईस हजार पांच सौ एम एम पर स्क्वायर। इसके बाद Compressive Strength, जैसे मैंने बताया आपको कि मैक्स जो रीडिंग आएगी divide by area of cube, तो फोर्टी फाइव चार सौ पचास न्यूटन, न्यूटन को मैंने इंटू थाउजेंड किया, ये न्यूटन में आ गया, डिवाइडेड बाय बाईस हजार पांच सौ, डिवाइडेड बाय बाईस हजार पांच सौ। तो अगर हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो मेरा 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आएगा। गाइस कहीं कहीं इंटरव्यू में ये भी पूछ लेते हैं कि एग्जैक्टली इसको कैलकुलेशन कैसे करते हैं, इसकी रीडिंग्स कैसे निकालते हैं, तो आप उनको डायरेक्टली बता सकते हैं कि जो मेरी ctm machine में रीडिंग आएगी उस रीडिंग को मैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, जो मेरा क्यूब का एरिया है, मैं उसको डिवाइड कर दूंगा, तो मेरी फाइनली रीडिंग निकल कर आ जाएगी। तो गाइज आज हमने यहाँ पर cube Test के बारे में पढ़ा कि cube Test क्या होता है, क्यों करते हैं और क्या क्या Appratus यूज होते हैं और उसका प्रोसीजर क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। फिर उसके टेस्टिंग, टेस्टिंग कैसे करते हैं प्रोसीजर के बाद में, और उसकी क्या क्या रीडिंग्स आती हैं as per IS code. Guys I hope आपको ये वीडियो काफी इंप्रेसिव लगा होगा और आपको cube Test के बारे में काफी इंफॉर्मेशन, नॉलेज निकल के आई होगी इसके अंदर, इस वीडियो के अंदर से आपके लिए। तो गाइस इस वीडियो को इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों को बताएं इस चैनल के बारे में, और सभी को बोलें कि अपनी नॉलेज को आप इंक्रीज कर सकते हैं, गेन कर सकते हैं इस चैनल के थ्रू। जो प्रैक्टिकल चीजें हैं लाइफ की, Civil Engineering की, वो हम आपको इस चैनल में बता रहे हैं। Thank you guys and all the best.